स्वच्छता के मामले में इंदौर अपने नाम हैट्रिक कर चुका है और अब इंदौर में चौका लगाने की तैयारी की जा रही है। इसी कड़ी में स्वच्छता के मामले में इंदौर को एक बार फिर नंबर वन बनाने के लिए शहर में नए नए काम किए जा रहे हैं। अभी कुछ दिनों पहले ही लोगों ने ग्रेटर कैलाश रोड पर बैठकर भोजन किया था और ये एक ऐसी सड़क है जिस पर बैठकर भोजन भी किया जा सकता है। इस सड़क को काफ़ी सुख सुविधाओं के साथ बनाया गया है और इस पर हज़ारों लोगों ने बैठकर टिफ़िन पार्टी की थी। ये मामला अभी पूरी तरह से ठंडा हुआ भी नहीं था कि एक और मामला सामने आया है जहां पर सुलभ शौचालय के बाहर बैठकर खाना खाया गया है। जी हाँ, निगम का ये मानना है कि ये हमारी उपलब्धि है और इससे बेहतर संदेश जाता है कि इंदौर में इतनी ज़्यादा सफाई है कि यहाँ पर सुलभ शौचालय के बाहर बैठकर खाना भी खाया जा सकता है। नगर निगम का पूरा ध्येय इस बार अपनी सफलता का चौका लगाने में लगा हुआ है और इसके लिए नगर निगम के अधिकारी और कर्मचारी रात दिन एक कर रहे हैं और इंदौर को चौका लगवाने के लिए अपना पूरा प्रयास दे रहे हैं। इसके लिए एक अनोखी और अजूबी पहल शुरू हो गई है और इसके लिए इंदौर में सौंदर्यीकरण भी किया जा रहा है, सड़कों पर टिफ़िन पार्टी भी हो रही है और अब कुछ लोगों ने सुलभ शौचालय के बाहर बैठकर खाना खाया और इनका ये कहना है कि इस तरह शौचालय के बाहर बैठकर खाना खाकर हम ये संदेश देना चाहते हैं कि स्वच्छता हो तो शौचालय के बाहर भी बैठकर खाना खाया जा सकता है। इससे इंदौर की स्वच्छता को लेकर एक सकारात्मक संदेश जा रहा है और निगम के अधिकारियों और कर्मचारियों द्वारा इस शौचालय के ठीक बाहर टेबल कुर्सी लगाकर उस पर बैठकर भोजन किया गया और शौचालय के बाहर किए गए इस भोजन के प्रसार का काम भी अब शुरू हो गया है और लोगों तक ये बात पहुंचाई जा रही है कि शौचालय के बाहर बैठकर भोजन किया गया और इंदौर की स्वच्छता के बारे में सबको बताया जा रहा है कि इंदौर कितना स्वच्छ है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.